प्राण स्वागत अविनंदन वनकम आप सभी लोगों को और वो प्रोग्राम इसी होटल में हुआ है, होटल साइच छत देख पा रहे हैं और इस होटल के सर्विस लाजबाब थी बहुत ब्यूटिपुल ब्योस्था थी वहाँ पे और दोस्तों ब्योस्था के साथ में जो हम पूरे दिन में नॉलेज का सेरिंग किये एक उत्री के सा अपने नॉलेज का आदान पुरदान किये वो भी माइंड ब्लोइंग रहा तो दोस्तों कितना दम रहा आज के इस सेमिनार में लोगों की मुस्तरहट से पता चलता है तो देखे मैं इसके बाद दिखाऊंगा उन सारे लोगों के एक्साइटमेंट जो इस सेमिनार में हिस् दरसल में कोई भी सेमिनार हो कोई भी मीटिंग हो उसका मज़ा तो लाश्ट में ही पता चलता है कि लोगों का एक्साइटमेंट लोगों की जो अट्रेक्शन है लोगों का जो जो जोबस है वो कितना ज्यादे है तो दोस्तों मैं इसके बाद आपको दिखाऊंगा उन्हों का एक्साइटमेंट जो इस सेमिनार में भाग लिए नमस्कार दोस्तों सागत है आप सभी लोगों का नॉलेज बैंक में एक बार फिर से आप देख रहेंगी समय हम सिरीडी में हैं सिरीडी में आज हमारा एक सफल सेमिनार था जैसा कि आप लोगों को पता है कि सेमिनार के हम पिछले एक महीने से एड डाल रहे थे तो आज इस सिरीडी के सफल सेमिनार में आप देख पा रहे हमारे साथ सारे लोग जुड़े हैं और इनकी मुस्कराहट बता रहे है कि कितना मज़ा आया दरसल में कोई भी सेमिनार कोई भी ट्रेनिंग होता है तो मज़ा तो तब इनकी मुसकराहट होती हैं और मुसकराहट में छुपा होता है ड्रेनिंग का रहस्य अब इस एक दिन के सेमिनार में कितना मज حवें आप इं लोगों के चैरे से देख सकते हैं बहुत ही खूस हैं सब लोग बहुत ही हैं और ऐसा लगता है कि यह जो आज एक दिन का समय था ऐसे पूरे 24 गंटे, 49 गंटे चलते रहते तो बहुत मज़ा आती, पर पॉसिबल ऐसा नहीं है, तो देखें, ये चेहरे हैं आज के इस सेमिनार का, आप कैमरा दिखा सकते हैं, कैसा रहा, आज आप लोकों का, मज़ा आई? दोस्तों, आज का दिन आप, सभी लोगों के परिवार का और फैमिली का दिन होता है, और उस परिवार और फैमिली के दिन को छोड़ करके, कि आज यहां मुझे एक घंट झेलने के लिए एक दिन झेलने के लिए आए तो कैसा लगा झेलने में मज़ा आई और मैं बताना चाहूंगा हमारे आदरणी श्री प्रमोज रोकड़े साब भी इसमें इस सेमिनार में थे नागरे साहब ने औरगनाइज किया था और ये सारे को ने पार्टिसिपेंड किया था तो दोस्तों बड़ी खुशी मिलती है कि जब इस तरह से हम अपने नॉलेज को आप सभी लोगों के साथ सेयर कर पाते हैं दोस्तों कहते हैं कि गायनती देवाच किलगीत कानी ध्यानास तुते भारत भूमी भागम स्वरगा पवरगा दि उस पावन भूमी पर यदि हमारा जन्म हुआ है और यह जीवन इस भारत भूमी के काम आए इससे बड़ा सवभाग और कुछ हो ही नहीं सकता तो जै बारत भादा की जै बारत भादा की जै